उत्तराखंड में 22 अप्रैल से शुरू होने वाली चारधाम यात्रा के लिए व्यापक तैयारियां हो रही है। लगभग 900 किलोमीटर लंबे चारधाम यात्रा मार्ग में देश का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ कॉरिडोर बनकर तैयार हो रहा है। प्राइवेट इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए हर 30 किलोमीटर पर चार्जिंग पॉइंट बनाए जा रहे हैं। राज्य के सभी गेस्ट हाउस में भी चार्जिंग पॉइंट की सुविधा मिलेगी। इलेक्ट्रिक तीर्थ कॉरिडोर का सर्वे पूरा कर लिया गया है। ई वाहन चार्जिंग स्टेशनों के लिए जगह भी चिन्हित कर ली गई है। आपको बता दें, पर्यावरण के नुकसान को भी कम करने से ई वाहनों को प्रोत्साहित किया जा रहा है। इस साल यात्रियों के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कंपलसरी किया गया है। साथ ही पिछली बार यात्रा के दौरान मौतों से सबक लेते हुए पैदल मार्ग पर हर किलोमीटर पर डॉक्टरों की टीम ऑक्सीजन के साथ तैनात रहेगी। पहली बार बीमार यात्रियों के लिए एयर एंबुलेंस सुविधा भी शुरू की जा रही है।